नमस्कार दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत हम देख रहे थे चाई CT एक्जाम हो चाई पसु परिचर हो चाई रीट एक्जाम हो चाई आर्मी आरेस एरपोर्स वाई ग्रूप वीडियो पटवार आरेस बरती जिनिके अंदर विज्ञान पूची जाती है विज्ञान से रिलेटेड एंसी एर्टी और आर्बियसी परादारीत 1551 टोप पर संदोस्तों जिसके अंदर आज हमारा पार्ट नमबर 11 रहेगा अब तक पार्ट दस एन एक हजार क्योशन हमने देख लिये हैं और जो भी साती इस पार्ट के माद्यम से जुड़ रहा है सोचो मत रटलो इनको यानि कि जो ये क्योशन है एक एक यूशन ये 1551 क्योशन इनसे बार आज तक ना तो एकजामों में गए हैं और नहीं आपके जाएंगे एक एक क्योशन को आपको रटना है समझना है दोस्तों पार्ट नमबर 11 यानि कि एक हजार एक से ग्यारा सो तक क्योशन आज की इस कलास के अंदर आपको देखने को मिलने वाले हैं बाकी पले लिस्ट मनी हुई है विज्ञान 1551 परसन के नाम से जहां से जाकर आप एक एक पार्ट को टेंड कर सकते हैं तो सबसे पहले एक बार जो भी मित्र जुड़ चुके हैं एक बार दबाकर वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए पहला क्यों सबसे पहले करना है और एक चीज बता दूँ आप जो बढ़तियां मैंने बताई है इनमें से किसी भी बढ़ती की त्य साम को यह वीडियो मिल रहा है आपको रेगुलर अटेंड करें पहले से लेकर 15 वीडियो आएंगे पूरे के पूरे अटेंड कर लेना जिसे आपका क्यों सन एक जाम में गलत ना हो पाई पहला है पाईरी डोक्सीन आईरन और फोली कम लिए तीन हुई है तो सभी ओप्सन लिए जो यहां पर सही रहेगा नेक्स्ट क्यू संदे की आयोडिन प्रिक्षन किसे गटक के लिए किया जाता है बात किसकी कर रहे हैं आयोडिन प्रिक्षन की आयोडिन प्रिक्षन से कार्बो हाइड्रेट की जानकारी मिलती है और जो साती पसू प्रिचर वाले हैं वह य इंपोर्टेंट रहता ही है अगला क्यों सन उपवास के दिन सरीर को उर्जा किसे मिलती है उपवास आप रखते हैं तो उस दिन जो सरीर की वसा होती है उससे क्या मिलती है सरीर को उर्जा की प्राप्ती होती है दोस्तुं नेक्स्ट क्यों सने ब्रेंट सुगर किसे कहते हैं ब्रेंज सुगर के नाम से किसको जाना जाता है ब्रेंज सुगर कहते हैं गलेक्टोज को किसको कहते हैं गलेक्टोज को इंपोर्टेंट क्यों सनिये कि नेक्स्ट क्यूसे ने पादपु की कोशी का भित्ती बनी होती है पादपु की जो कोशी का भित्ती है वो किसे बनी होती है सेलूलोस से किसे बनी होती है सेलूलोस से दोस्तों क्यों से नमबर छे देखे उर्जा का एसाई मातरक क्या होता है बता दीजिए एक बार उर्जा का एसाई मातरक क्या होता है क्या होता है जूल होता है जूल एसाई मातरक होता है मित्रों आज तारीक और कल का दिन आज और कल का ये दिन है अगर आप इनमें से किसी भी भरती की तैयारी में लगे हुए है और आप चाहते हैं कि हम सर के साथ जुड़कर बैतर त्यारी करें त तो जो भी साती चाहिए पसुपरीचर हो, चाहिए सीटी हो, चाहिए रीट हो, चाहिए सेगंड ग्रेड हो, चाहिए कोई सा भी कोर्स हो, 90 परतिसत की छूट चल रही है, अन्तिम दिन बचाय लगबग, अगर आप जोइन करना चाहते हैं, तो समय के साथ इसको जोइन कर लीजिए, कुचामन ओनलाइन कलासे जीए, पिपिटी के मादिम से रास्तान में पहली बार अदिन करने का मौका आपको यहाँ पर मिलने वाला है, एक ग्राम वसा के ओक्सिक्रण से प्राप्त उर्जा का सेदांतिक मान कितना होता है, एक ग्राम वसा के ओक्सिक्रण से प्राप्त उर्जा कितनी होती है, 9.3 केलो केलोरी option C सही रहीगा next सरीर वर्दक बोजन कहा जाता है सरीर वर्दक बोजन किसी कहा जाता है protein युक्त बोजन को किसको protein युक्त बोजन सरीर वर्दक बोजन कहलाता है 100 सरकरा का उदारन है 100 सरकरा और 100 सरकरा कहते है फ्रक्टोज को किसको फ्रक्टोज को 100 सरकरा कहते हैं वसा यह वसा क्या होती है क्या होती है मेरे साथ यूँ ट्राई एस्टर वसा ट्राई एस्टर वसा कहलाती है next question है protein बनाने का कार चाना कहलाता है Crybosome next question है म्मानव सरीर में कितने परकार के Amino-Amla पाई जाते हैं म्मानव सरीर और म्मानव सरीर में Amino-Amla होते हैं 20 परकार के देने परकार के 20 परकार के दोस्तों नेक्स्ट क्यूसन है सुमेलित कीजिएगा अब देखो दड़ा दर सुमेलित कर देना एक बार सबसे पहले विटामिन किस काम आते हैं गाव बरने किरेटिन नाखुन वसा मोटापा हिमोगलोबिन आईरन हिमोगलोबिन आईरन होता है तो बीए सीडी कि ओप्सन भी सही रहेगा क्यों से नमर चोदे सैद में कौन सी सरक्रा होती है सैद के अंदर फ्रोक्टोज सैद में कौन सी सरक्रा सरक्रा होती है फ्रक्टोज होती है दोस्तों बोजन में संचीत उर्जा का परकार है बोजन में संचीत उर्जा का परकार कौन सा होता है टीपी नेक्स्ट यूसन है गलुकोज के पून देन से निर्मित उत्पाद गलुकोज का अगर पून दोन किया जाता है तो कारबंडाई ओक्साइड वेस एंच टू यानि जल प्राप्त होता है दोस्तु वाई भी ये साउसन की किरिया कितने चरण में संपन होती है वाई वी किसको सिकांग को कहा जाता है सरीर का सक्ति ग्रह किसको सिकांग को कहते हैं माइटो कॉंडरिया को किसको कहते हैं माइटो कॉंडरिया को दोस्तों क्यों से नमर 19 है गलाइकोलाइसिस की किरिया संपन होती है गलाइकोलाइसिस की जो किरिया है ये संपन होती है कहां पर कोसी क काद दर्वे में कहां पर होती है यह कोशीकाद दर्वे के अंदर दोस्तों क्यूसर नमबर 20 है एवाई विए संवसन की किरिया संपन होती है एवाई विए संवसन की किरिया संपन होती है कहां पर खमीर में कहां पर संपन होती है यह खमीर के अंदर किसे अमल का संग्रण पेशियों में एंठन उत्पन करता है किसे अमल का संग्रण है जो पेशियों में एंठन उत्पन करता है तो वो है लेक्टिक अमल कौन सा होता है लेक्टिक अमल होता है दोस्तु क्योसरा नमर 22 है सरीर में किस अमल के बनने से ठकान का अनुबव होता है किस के बनने से अगर सरीर के अंदर आपके लेक्टिक अमल बन गया है तो आपको ठकान का अनुबव होगा दोस्तों क्योसरा नमर 23 YVS वसन यदि एक गुलकोज में चले तो कुल कितनी ATP का लाब होगा, ए गुलकोज में चले, तो लगबग हमें 38 ATP उरजा का लाब होगा, दोस्तू. क्यों से नमर 24 देखे? गलाइकोलाइसिस चकर में कितने ATP का सुदिलाब होता या, गलाइकोलाइसिस के अंदर, कितनी ATP का सुधलाब होता है 2 ATP का कितनी का 2 ATP का सुधलाब होता है दोस्तू किनवन की खोज का सर्य है जो किनवन है इसकी खोज किसने की थी लूइस पासर ने लूइस पासर ने 1977 के अंदर Next question है सुसाइड बेक किसको सिकांग को कहते है सुसाइड बेक के नाम से किसको सिकांग को जाना जाता है किसको लाइसोसोम को किसको जाना जाता है लाइसोसोम को क्योंसे नमर 27 कंट का फुलावा बाग कहलाता है कंट का फुलावा बाग क्या कहलाता है कंट मनी होता है एडियम से पल या टेटवा अरे यह बार की तरब दिकाई देता है ना यह टेटवा दबा दूंगा बोलते नहीं हो क्या वोई तो उप्रोग सभी ओप्शन डीस सही रहेगा क्यों से नमर टाइस है मनुसे का सवरी अंतर इस्तित होता है जो मेरा बेटा हुआ है सवर यंतर कंट में वसितित होता है दोस्टों नेक्ष्ट क्यूशन है फुपूसे लंगस किसे अवर्ण से डखे रहते हैं किसे डखे रहते हैं यह यह कर दे फृलूरा से किसे फृलूरा से अब क्योंसर नम्मर 30 देखिए मनुसे में पसलियू की संक्या कितनी होती है अरे मनुसे में कितनी पसलियां होती है 24 कितनी होती है 24 पसलियां मनुसे के अंदर होती है दोस्तों नेक्स्ट मनुसे में सौसन वरनक है मनुसे में सौसन वरनक कौन सा, सौसन का वरनक यह होता है हिमोगलोबिन, कौन सा होता है हिमोगलोबिन दोस्तुं नेक्स्ट क्यूसन, रक्त के लाल रंग का कारण है, रक्त होता है इसके लाल रंग का कारण क्या होता है हिमोगलोबिन क्या कारण होता है हीमोगलोबिन है समझ गए क्यूसर नमर 33 देखे मानवरक्त में ओक्सिजन का प्रिवेन किस रूप में होता है मानवरक्त ओक्सिजन का प्रिवेन किस रूप में होता है किस रूप में होता है ओक्सी हीमोगलोबिन के रूप में ओक सी लोबन के रूप में होता है नेच्ट रे सवरतन यहनी सवासन की किरिया का नियंतरन करता है जो सञंक सं Que George एसका नियंतरन कों और करता है इसका नियंतरन करता मिद्फल काम डिल्य एल और बबलागेटा कोन मेद्फल ओ ओबलागेटा में और तौं कि उसके नमरDes 35 है हिमोगलोबिन का कार यह नहीं है हिमोगलोबिन का क्या कार यह नहीं होता है ओक्सिजन का प्रिवेन होता है रग्त को रंग परदान करना है ओक्सिजन से बंदूता रखना है नाइट्रोजन गेस का प्रिवेन करना यह कार यह नहीं होता है आपका तो ओप्संडी यहां प यह संपन होती है कहां पर तो यह रहा कुपी का वर रग्त को सीका के मद्दे कुपी का वर रग्त कैसी का होती है इनके मद्दे दोस्तु नेक्स्ट क्यूसन है मनुसे सामाने वेक्त में सवसंदर होती है मनुसे एक सामाने है और उसमें मनुसे की सवसंदर है वो कितनी होती है कितने होती है सोडा से अठारा परती मिनट अरस सवसंदर हर देगती की बात नहीं हो रही है सोडा से अठारा परती मिनट सवसंदर रहती है दोस्तों केटू में सवासन या गेसु के विनिमे की किरिया होती है किसके दुआरा होती है केटू के अंदर सवास परनाल के दुआरा किसके दुआरा सवास परनाल के दुआरा कि उसर नमर 49 है मचलियों में सवसन की किरिया संपन होती है मचलिया है उनके अंदर सवसन की जो किरिया है य क्योंसर नमर 40 है सारिरिक सकर्यता के बढ़ने पर सवसंदर पर परबाव पढ़ता है सारिक सकर्यता और इसके बढ़ने पर सवसंदर पर क्या परबाव पढ़ता है क्या परबाव पढ़ता है सवसंदर बढ़ती है क्या होता है सवसंदर बढ़ती है दोस्तों क्योंसर नमर 41 ह है रख टुए कुपी का यहrans ऐनी फेपड़े के मद्दे जेसू का अदान-पर्दान किस कषिरीयय के दिवारा उता है किस करिया के दवारा होता है विसरन के दौर्ण किस के दौरर विसरन के दौर्ण के द्वारा दोस्तों askson है साउसन समंदी विकार है साउसन समंदी विकार देखे दमा साउसन समंदी विकार होता है एमपाई सिमा दो साउसन समंदी है साउसनी सोत ये भी साउसन समंदी विकार है तो प्रियुक सभी ओप संदी सही रहेगा क्यों से नमबर फोटी थ्री ए मानव सरीर में एवाई विय सेब्सन की किप रिया समपन होती हूँ पानोंस रीर और एउब को ह forskitis रिया समपन होती है का हुशी का दर्वे में कहा पर होती है affects रवे के अंदर कि ओसना मर्चाहमायिस एक विख पूरा नाम बता दीजै मस अटीब का पूरा नाम होता है एडिनोसीन in ट्राई फोस्पेट ऐसे एडिनोसीन टेसे ट्राई पीसे फोस्पेट समझ गए नेक्स्ट सर्वादिक एंजाइम युक्त को सिकांग है सर्वादिक एंजाइम युक्त को सिकांग कौन सा होता है लाइसोसोम कौन सा होता है लाइसोसोम दोस्तों क्योंसे नमर 45 सरवादिक हाइड्रोलाइटिक एंजाइम कहां पाए जाते हैं कहां पाए जाते हैं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होते हैं लाइसोसोम में किसमें होते हैं लाइस वो सोम के अंदर किुढ नमरreated मैंसे कौन सा सवतन सो संतंतर का बाग नहीं है कि सवसंतंतर का बाग कौन सा नहीं है तो यह राह मुख गुआ नहीं है कौन सा नहीं है मुख गुआ Option A सही रहेगा क्योंसर नमर 48 मनुसे का कंट कितने परकार की उपस्तियों या उपस्तियों से गिरा होता है कंट कितने परकार की उपस्तियों से चार परकार की उपस्तियों से कितने चार परकार की उपस्तियों से गिरा रहता है 49 सवसन की क्रिया के पसाद किस गेस के आई तन में कमी आती है सवसन की क्रिया के पसाद किस गेस के आई तन में किस गेस और टू यानी ओक्सीजन और टू कि ओटू के आइतन में कमी आती है दोस्तों कि उसे नमर 50 उसे है हिमोगलोबीन के अंदर क्या उपस्तित आ है बताईये हीमोगलोबिन हीमोग लोग लो लोिनि आई रण क्या उपस्तित वोता है आई रंद दोस्तु नेक्स्ट्ट इसन ए ग्लाइकको लिसी वह क्रेबिस चकर की योजक करी है ग्लाइक लिसी ग्रेब कर की योज़क कड़ी है कौन सी है कौन सी है एस सी टाइल कौन सी होती है एस सी टाइल दोस्तों 52 क्रेश्टे क्रीश्टेश्यन के रग्त का नीले रंका कारण है क्रीश्टेश्यन है उसका रग्त नीले रंका होता है और यह नीले रंका क्यों होता है किसके कारण होता है निन वर्नन के कारण क्यों से नहीं आपका फेपडू की सर्चनात्मक वे किरियात्मक की काई को कहा जाता है फेपडू की शर्चनात्मक वे किरियात्मक की काई को क्या कहते है कूपी का क्या कहते है कूपी का कहा जाता है क्यों से नमर चोपन परी संचरन तंधेर का दिन करना कहलाता है परिशन्च्रन तंधोर संस Its alex 골ow Chon यह एίνरोजी केना नेक्स्ट सिर्परी संच्रन तंतर के पिता कहलाते हैं परी तंधर के पिता किने का जाता है बिलिया महार इवे को किनको वीलियम हार इवेकल नेक्स्ट मनुसे के रग्त परिसंचरन तंतर की विसेशता है कि यह एक तो बंद होता है वह दोहरा इसका परकार होता है बंद वह दोहरा परकार नेक्स्ट के उसन है मानव वर्दे इस्तित होता है मानव वर्दे कहां पर इस्तित होता है वक्ष गुवा में कहां पर होता है यह वक्ष गुवा के अंदर इस्तित होता है कि उसनमर टाउन है नलीकाकार हरिदे कि जीव में उपस्तित होता है बता दो देखनी कि जीव में कोक पրोज में किसमें होता है कोक रोच के अंदर किो सन्ट तीडानीन न झारीदे का लाता है हरinalsारी आरे हमारा री देपर उसका काल देकी सिकेते हैं उसकर कहते हैं पेश मेकर को पाया जाता है कि तव तर दे-क ऐस वाग में ऐस Gefष दाने वाग में एसुद्रक्त बेता है दाएं बाग के अंदर क्यों से नमरीक सट है रख्त के ओक्सिजनी करण का कारिये होता है रख्त के ओक्सिजनी करण का कारिये होता है क्या कहां फूपूस में फूपूस के अंदर फूपूस में सी ओप्सन कि उसे नमर 62 है बल्यू बेबी रोग का कारण है बल्यू बेबी रोग किसके कारण है नाइट्रेट आइन के कारण नाइट्रेट आइन के कारण बल्यू बेबी रोग है वो होता है नाइट्रेट आइन के कारण NO3- के कारण नेक्स्ट है वह दमनी जिसमें एसुद रखत बैता है वो फुप फूसिये दमनी फुपसिये दमनी होती है नेक्स्ट है हरदे से सरीर में रखत पहुंचाने वाली नलिकाओं को क्या कहा जाता है हर्दे से सरीर हर्दे से सरीर में पहुंचाती है दमनी जो नलिकाएं होती है उन्हें क्या कहते हैं दमनी कहते हैं हैं दोस्तों सवस्ते वेस्क मनुस्य की हर्दे दड़कन हर्ट बीट होती है सवस्ते वेस्क मनुस्य की हर्दे दड़कन कितनी होती है कितनी होती है बेटर पर्ती मिनट तो हरते की धड़कन बेटर पर्ती मिनट थी याद रखना रग्त है रग्त क्या होता है तरल संयोजी उत्तक रग्त क्या होता है तरल संयोजी उत्तक नेक्स्ट है मनुसे का सामाने रग्तदाब होता है मनुसे का शामाने रग्तदाब कितना होता है 130 90 mmHG दोस्तूं Next मानव रग्त की पियंच कितनी होती है मानव रग्त की पियंच कितनी होती है 7.4 तो यह सार है या अमल है यानि सारी ये गुन दरसाता है या अमली ये गुन दरसार है ये बता दीजिए एक बार क्योंसर नमर 69 है आपका निवन में से कौन रग्त इसकंदन में साइग नहीं है कौन है जो रग्त इसकंदन में साइग नहीं है कौन नहीं है एलिब्यूमीन कौन नहीं है एलिब्यूमीन दोस्तों क्योंसर नमर 70 मानव में रग्त की सामाने मातरा मानव में रग्त की सामाने मात्रा है कितनी पांच से छे लिटर ये मिटर नहीं है ये लिटर है पांच से छे लिटर दोस्तों नेक्स्ट यदि आरबीसी को सुद जल में डाल दिया जाए तो क्या होगा आरबीसी को अगर हमने सद सुद जल में डाल दिया तो क्या होगा क्या होगा ये फूल कर क्या होगा फट जाएगी फूल कर फट जाएगी देखे कुचामन ओनलाइन क्लासेज के नाम से टेलीग्राम है जा परती दिन आपके लिए एक टेस्ट रहता है साइध स्टेट से आप चूक रहे हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है एक बार जाकर जरू टेलीग्राम को जोइन करें परती दिन आने वाली क्विज को यहां पर गरण करते रहे दोस्तों समझ गए बहुत ही इंपोर्टेंट चीज आप अब मा वह ओट के अंदर तriaan 73 रिए मानुस्य में आर्बी सीका सरवादिक जीवन उधी होती है बनो से मैं आ निए बीसी का सरवादिक जीवन उना वी कितने होती है 1203 कि अख और सो 70 पोर है रिए की का वेश्क अवस्ता में निर्मान होता है कहां पर कहां पर होता है लाल में लाल अस्ती मज्जा के अंदर नेक्स्ट यूशन है इलेक्ट्रो का कार्डियोग्रापी इलेक्ट्रो कार्डियोग्रापी का संबंद किस्से हैं किस्से होता है हरिदे से हर दे जांच समझ के ओप्सने सही रहेगा नेक्स्ट सरवादिक संक्या में पाए जाने वाली डबलू बीसी है कौन सी है न्यूट्रोफिल और न्यूट्रोफिल ओप्सने में है न्यूट्रोफिल दोस्तों नेक्स्ट क्यूसे ने आपका हीमोफिलिया रोग है हीमोफिलिया रोग है कैसा विसानों जिवानों कवक होता है कौन सा ही मोफीलिया क्यों से नमर 78 है मानव शरीर में रख्ट के इसकंदन नहीं होने का कारण है मानव शरीर में रख्ट के इसकंदन नहीं होने का परमु कारण क्या होता है क्या होता है हिंपेरीन क्या होता है हिंपेरीन दोस्तों क्यों सन 79 वरक निवाही का वरक अतर किसमें पाया जाता है किसमें खरगोष में किसमें पाया जाता है यह खरगोष के अंदर क्यों से नमरेटी है सबसे बड़ी सिबस्कें का गरनती सबसे बड़ी लसी न पलिया कौन सी होती है पलिया दोस्तों क्यों से नमर एटीवन देखिए आर बीसी का कबरीस्तान कहलाता है आर बीसी का कबरीस्तान पलिया क्या कहलाता है पलिया आर बीसी का कबरीस्तान क्यों से नमर एटीटू देखिए एड्स में कौन सी डबलू बीसी नश्ट हो जाती है एड्स और एड्स में कौन सी WBC नश्ट हो जाती है तो यह रही लिंपोसाइट कौन सी हो जाती है लिंपोसाइट दोस्तों कि उसे नमर 83 है सरीर का रग्त बेंग कहा जाता है सरीर का रग्त बेंग किसे कहते हैं पलिया को सरीर का रग्त बेंग किसे कहते हैं पलिया को दोस्तो करम से नमर 84 है रक्त का समोय में वर्गीकरण किस साधार पर किया जाता है पार्टीजन यानी एंटि जन के आधार पर एंटि जन के आधार पर 85 नमर क्योसन है सारवत्रीक ग्राई किस रक्त समोय को कहा जाता है सारवत्रिक ग्राई कौन सा होता है A-B दनातमक A-B पोजिटिव अगर आप A-B है तो आप किसी का भी रग्त ले सकते हैं ऐ हो चाए B हो चाए O हो नेगेटिव पोजिटिव कोई सा भी हो उनका रग्त है जो आप ले सकते हैं दोस्तों कि उसे नमरेटी शिक्स आपकी स्क्रीन पर है सारवत्री के दाता रुदीर बरा गया जो सभी को दे सकता है वह कौन सा होता है और इनात्मक अगर आपका रगत और इनात्मक है तो आप किसी को भी दे सकते हो रगत किसी को भी रगत दे सकते हो दोस्तों नेक्ष्ट क्यूसन आ यह खोजा गया था मक्का का रिसस परजाती के बंदर में दोस्तों समझगे important question next है सवस्तिवेक्ति का रुदीर रोगी को दिया जाना कहलाता है क्या कहलाता है यह कहलाता है रक्त आधान रक्तादान क्या कहलाता है रक्तादान क्यों 89 है मनुसे का रुदीर वरग कहलाता है मनुसे का रुदीर वरग कौन कौन सा कहलाता है मनुसे का अलग लग नहीं रुदीर वरग को क्या कहते हैं ABO परकार क्या कहते हैं ABO परकार 90 हर्दे का दिन करना कहलाता है हर्दे का अदेन करना कहलाता है क्या कार्डियों लोजी दोस्तों यूसा 91 एन सत्य कतन है बे पिछाणतने याने किस्या किस्या गलत है हर्दे एक पंपिंग घ्रसरीर का वेचता मंग है हर्दे रक्त का सुधीग vaccin करता है हर देक पैस करन करता है थेरे रगत का अगोट शिजन कोरन करता है कैसी होती है लबडब लबडब कैसी लबडग दगदग मत कर देना गाना सुनके मेरा जीया लबडग करने लगया अठीक होती है दवनी नेक्स्ट अर्देस पंदंदर बुरुना वस्तामे मनूस्य में कितनी होती है कि दो नी होती है 120 पर 30 मिनट दोस्तों नेक्स्ट रग्त दाब का मापन किया जाता है रग्त दाब का मापन किसे स्पीगोमो मेनोमेटर से रग्त दाब का मापन किया जाता है रग्त का अद्दिन करना क्या कहलाता है रग्त का अद्दिन क्या कहलाता है दोस्तों रग्त का अधियन कहलाता है हिमेटो लोजी हिमेटो लोजी रग्त का अधियन हिमेटो लोजी कहलाता है क्यों से 97 है रग्त का तरल भाग होता है रग्त का तरल भाग कौन सा होता है रग्त का तरल भाग प्लाजमा चोती अवस्ता प्लाजमा नेक्स्ट है WBC का कारिये क्या होता है WBC का कारिये क्या होता है सरीर की रोग परतिरोधक समता का निर्मान करना सरीर की रोग परतिरोधक जो समता है उसका निर्मान करना दोस्तों नेक्स्ट क्यों समय आपका ओरीट का ओरीए क्या होता है ओक्सिज्जन का प्रिवेन आरबीच का मुख्य कारीए तो ओक्सिजन का प्रिवेन होता है दोस्तों कौन सी रग्त कनी का रग्त का थक्का बनने में सायक होती है कौन सी रग्त कनी का है जो रग्त का थक्का बनने में सायक होती है पलेलेट्स डेंगू में क्या कम होती है पलेलेट्स कम होती है यानि रग्त का थक्का बाद में नहीं बनता है पलेलेट्स सी ओप्सन आपका यहां पे सही रहेगा तो इसी के साथ साइंस और विज्ञान के हमारे कुल 1100 क्यूशन है वो कंप्लेट हुए और इसके बाद आपको चार वीडियो के बाद 1551 कंप्लेट क्यूशन है वो मिल जाएंगे और जो भी कोर्स है उन सभी के अंदर ये 1500 क्यूशन है इनकी पीडियेप है वो आपक तब तक जे हिंद जे बारत